सूप्रभाद बच्चों, कैसे हो आप सब आशा करती हूँ कि आप सब कुशल मंगल होंगे और हमारी रिज्जल क्लासिस का अनन्द उठा रहे होंगे तो आज की वीडियो में हम करेंगे श, श, स, ह की लिखाई तो चलिए शुरू करते हैं लिखाई लिखाई करने के लिए हमें चाहिए पांच लाइनों वाली कॉप्पी तो यह है हमारी पांच लाइनों वाली कॉप्पी जिसमें दो लाल हैं और तीन नीली और हम शुरू करेंगे पहली नीली लाइन से पहले बनाएंगे हम श के लिए लगाएंगे एक छोटा सा गोला और गोले को फिर नीचे ले जाएंगे दूसरी नीडी लाइन तक और यहां पर भी एक गोला लगाते हुए उस गोले की पूछ निकाल देंगे तीसरी नीडी लाइन तक और फिर लगा देंगे हम एक खड़ी रेखा और अब उपर लगाएंगे हम एक सोती वी रेखा इसमें हमने हुंडी पर भी सोती वी रेखा लगानी है तो क्या बन गया बच्चों यह श श श शल जम अब बनाएंगे श श श क्षटपोन इसके लिए एक लिए छोटी खड़ी रेखा उसको मोड कर फिर से पहली लाइन तक लेकर जाएंगे और फिर वहां से लगा देंगे एक और खड़ी रेखा और फिर नीचे से उपर तक एक तिरची रेखा लेकर जाएंगे और फिर एक सीधी रेखा तो ये क्या बन गया बच्चों? श, श, शटकोन और अब हम बनाएंगे स, स के लिए एक छोटी खड़ी रेखा उसको थोड़ा सा मोड़ेंगे फिर नीचे ले जाने के लिए एक तिरची रेखा लगाएंगे और बीचवाली लाइंज में एक सोती हुई रेखा और उसके साथ में एक खड़ी रेखा जोड़ देंगे और उपर लगाएंगे एक सोती हुई रेखा तो ये क्या बन गया बच्चों? स, सडक, आप बनाएंगे हम ह, ह, के लिए एक छोटी रेखा लगाएंगे और फिर लगाएंगे एक आधा गोला और उस आधे गोले की हम निकालेंगे हली किसी पूंच और फिर आधे गोले के बीच में से फिर एक और आधा गोला लगाएंगे और उसको तीसरी रेखा तक लेकर जाएंगे और उपर लगा देंगे हमें सोती हुई रेखा तो ये क्या बन गया बच्चों? ह, ह, हल तो बच्चों आज की वीडियो में हमने क्या सीखा? श, श, स, और ह की लिखाई तो जल्दी से आप भी अपनी कौपी में श, श, स, और ह की लिखाई का अभ्यास करें ताकि आप इन अक्षरों को लिखने में समर्थ हो पाएं धन्यवाद, आपका जिन शुब हो